नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. Motilal Oswal ने S&P 500 का पैसिव Mutual Fund लॉन्च किया है। अब इस वीडियो में आपको पांच बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चलेंगी कि पहली चीज़ तो S&P 500 होता क्या है, उसमें कौन-कौन सी कंपनीज लिस्टेड हैं। नंबर टू, ये जो मोती Motilal Oswal अपना ये फंड लॉन्च कर रहे हैं उसमें क्या एक्सपेंस रेशियो होगा, कैसे उसकी you know कैसे उसकी प्राइसिंग होगी, ये भी आपको पता चलेगा। थर्ड, आपको पता चलेगा S&P 500 वर्सेस सेंसेक्स किसने अच्छा ज़्यादा परफॉर्म किया है, और ये तो पता चलेगा ही कि कौन सा आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। और आपके इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस पूरे प्रोसीजर में सारे के सारे डाउट्स दिमाग में चल रहे हैं वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ये पैसिव फंड क्यों है। पैसिव फंड क्या होता है? पैसिव फंड वो होता है जिसमें Mutual Fund मैनेजर को दिमाग नहीं लगाना पड़ता, क्योंकि S&P 500 एक इंडेक्स है, वो ऑलरेडी मैनेज है, उसमें Mutual Fund को कुछ नहीं करना है, स्ट्रेट अवे जो उसमें स्टॉक्स चल रहे हैं उसी हिसाब से ये फंड भी मूव करेगा। जबकि एक्टिव फंड क्या होते हैं, for example Axis blue chip fund, उसमें क्या है किसी Mutual Fund मैनेजर को स्टॉक्स को सेल करना पड़ता है जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं या करने वाले उनको बाय करना पड़ता है। तो उसमें रिसर्च लगती है, एनालिसिस लगती है, टाइम लगती है, टीम लगती है, तो इस कारण उसका एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा होता है, वो महंगा होता है। और पैसिव फंड्स चीपर होते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता। तो दोस्तों ये तो हुआ पैसिव फंड। और भी बारे में जानकारी लेंगे, लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस कर रहे हैं, इमीडिएटली करिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। प्लस कुछ और सीखना चाहते हैं, हमारे पास और क्लोज आना चाहते हैं, consider joining as a member as well. तो पहले तो हम लोग बात करते हैं S&P 500 क्या है। S&P 500 जैसा कि नाम बताता है, यूएस इकोनॉमी का एक इंडेक्स है जिसमें 500 कंपनी है। आप लोग नाम सुनते होंगे दोस्तों, डाउ गिर गया है, डाउ बढ़ रहा है। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज में 30 कंपनियां हैं, there are 30 companies, लेकिन S&P 500 में ज़्यादा लार्ज कैप स्टॉक्स हैं बजाय कि डाउ जोन्स के। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि S&P 500 में कंपनीज कौन कौन सी हैं। तो भाई कंपनीज बता पाना तो सारी की सारी बहुत डिफिकल्ट है इस शॉर्ट टाइम में, लेकिन टॉप 10 लार्जेस्ट कंपनीज के बारे में आपको बताता हूं। Microsoft, Apple, Amazon, Facebook, Berkshire, ये आपको मालूम है ना ये कौन सी कंपनी है, अपनी वॉरेन बफे जी की। अल्फाबेट, अल्फाबेट कौन सी कंपनी है, ये वो कंपनी है जिसमें कि आप वीडियो देख रहे हैं, यूट्यूब। तो दोस्तों ये वो कंपनी है अल्फाबेट। इसके अलावा ये तो गूगल तो ऑफ कोर्स है ही, और JP Morgan, Johnson and Johnson's and Visa INC. तो दोस्तों ये सारी कंपनीज हैं टॉप 10 कंपनीज जो कि S&P में की पार्ट हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया भाई S&P का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट।
अब आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा ये तो भाई स्टॉक्स हो गए, अब हमको पता करना है कि इसमें कौन-कौन से सेक्टर में पैसा लगा हुआ है। तो आप जान के हैरान हो जाएंगे कि इसमें सबसे ज़्यादा पैसा लगा हुआ है 25% आईटी में और बा-, 14% हेल्थ केयर, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए यूएस में हेल्थ केयर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, बहुत वैल्यूएबल है, तो, अ, हेल्थ केयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, financials, communication services and so on. और सबसे कम पैसा है वहाँ पर मटेरियल्स में, जो कि है S&P 500 का सबसे छोटा सा पार्ट है मटेरियल्स। तो दोस्तों ये वो उसके सेक्टोरल एलोकेशन है जो कि मैं चाह रहा था आपके सामने प्रस्तुत करूं। अब S&P 500 तो मेरे हिसाब से आपके दिमाग में काफ़ी हद तक क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग चलते हैं S&P 500 के Mutual Fund में Motilal Oswal क्या ऑफर कर रहे हैं, उसकी की हाईलाइट्स क्या हैं कि वो फर्स्ट इंडेक्स फंड है in international mutual fund category. तो ये एक पहला इन्वेस्टमेंट आपको मिल रहा है जिससे कि आप अपने आप को, अ, ओवरसीज डाइवर्सिफाई कर सकते हो। अगर हम लोग बात करें कि ये कैसे काम करता है तो सिंपली यूएस S&P 500 को ये रेप्लिकेट करेगा और आपको मालूम होना चाहिए S&P 500 is approximately 82% of US market. तो आपके पास समझ लीजिए कि यूएस मार्केट के 82% ज़बरदस्त क्वालिटी के स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो में वन वे और the other आ चुके हैं। अब ये खुला कब है? 15 अप्रैल 2020 को खुल गया है और क्लोज होगा 23 अप्रैल को। ये एनएफओ है, बाद में भी आप Invest कर सकते हो, लेकिन ये न्यू फंड ऑफर है तो आपको ऑफकोर्स कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे। एक्सपेंस रेशियो मैंने आपको बताया कि भाई बहुत ना के बराबर होते हैं, तो सिर्फ 0.5 है डायरेक्ट प्लान में और 1% है रेगुलर प्लान में। तो मैंने आपको क्या बताया, हमेशा लेने को हमेशा डायरेक्ट प्लान ही लेना है और 0.5% बहुत कम होता है मेरे हिसाब से। अगर एक्टिव Mutual Fund वगैरह लेते हैं तो उसमें जनरली 2% के आसपास रहता है, और अगर आप निफ्टी का इंडेक्स फंड लेते हैं तो उसमें तो सिर्फ 0.1 है। तो दोस्तों ये है आपके सामने चीज़ें। अगर हम लोग बात करें कि इसमें क्या वल्नरेबिलिटीज़ हैं उसको भी समझ लेते हैं। तो भाई उससे पहले समझ लेते हैं कि आपको कितना मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट करने का लिमिट है पाँच सौ रुपये। मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको Invest करने हैं। 23 अप्रैल को ये न्यू फंड ऑफर क्लोज हो जाएगा। उसके बाद आपको आप you can of course later subscribe to it. और uh, इसके अलावा दोस्तों इसमें और भी जो चीज़ जानने वाली है कि in 2018 more than 40% of sales of S&P 500 constituents were reported from foreign countries. तो आपके पास एक बहुत अच्छा मौका है अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करने का, या you know foreign में डाइवर्सिफाई करने का, ओवरसीज डाइवर्सिफाई करने का। इसके अलावा भी दोस्तों इसके पहले भी कई सारे Mutual Funds हैं जिन्होंने इस तरह का you know overseas diversification के लिए, जैसे Kotak US equity fund, DSP US flexible fund, US opportunity fund, इस तरह के कई सारे फंड्स आ चुके हैं। लेकिन आपको इसमें Invest करना नहीं चाहिए, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसको भी समझ लेते हैं।
तो भाई अगर आप निफ्टी 50 में पैसा लगाते हैं तो आपको सिर्फ 0.1% का आपको एक्सपेंस रेशियो देना होता है, इसमें देना पड़ेगा 0.5 और लेकिन फिर भी अगर आप एक्टिवली Mutual Fund से कंपेयर करेंगे तो भी आपको कम पैसा देना पड़ेगा। तो इसमें अब प्रॉब्लम्स क्या आ सकती हैं भाई, एक तो कोरोना वायरस का इशू चल रहा है और यूएस में काफ़ी तगड़ा चल रहा है, तो उस चक्कर में क्या हो सकता है, उस चक्कर में हो सकता है कि यूएस की इकॉनमी थोड़ा सा स्लो डाउन हो जाए, तो आपको इफेक्ट पड़ सकता है। ऑल्दो अभी तो ये कहा भी नहीं जा सकता कि यूएस को ज़्यादा पड़ेगा कि इंडिया को ज़्यादा पड़ेगा, क्योंकि अभी इंडिया तो you know अभी थर्ड स्टेज में ही है, तो you can not predict अभी कि आपको यूएस में एक्सपोजर ज़्यादा लेना चाहिए कि इंडिया में। तो एज ऑन एज ऑन डेट तो आपके पास सारे ऑप्शंस खुले हैं, तो अगर आप इसमें अप्लाई भी करते हैं तो आपके लिए डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा, तो बेहतर है। अदरवाइज़ मेरे हिसाब से दोस्तों अगर आप इसमें लेना चाहते हैं तो this is totally your call. मेरे हिसाब से Indian equities are equally good. तो ये तो एक रिस्क हुआ। दूसरा रिस्क क्या है कि अभी आपको पता ही चल रहा है कि यूएस का जो डॉलर है इस समय अप्रॉक्सीमेटली 76 रुपीस पे चल रहा है। चल रहा है कि नहीं चल रहा है? चल रहा है। तो भाई अगर 76 रुपीज़ में चल रहा है और आप इस समय इसके फंड को लेते हो और अगर ये इंडिया की करेंसी इंप्रूव हुई तो ये अगर खींच you know नीचे आकर के 72 रुपीज़ पे हो गया तो आपका इन्वेस्टमेंट एक तरह से डिफ्लेट हो जाएगा, बेसिकली उसकी वैल्यू कम हो जाएगी अगेंस्ट इंडियन करेंसी। सो दोस्तों ये भी एक प्रॉब्लम है जो कि आपके सामने बिल्कुल क्लियर है। एक्सचेंज रेट का इसमें रिस्क लागू है, जो कि मैंने आपको सीधी सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश करी कि 76 रुपीज़ में अभी आप खरीद रहे हो और जब आपको अगर इंडियन इकोनॉमी इंप्रूव हुई और ये डॉलर गिर के आ गया 72 रुपीज़, तो ऑफकोर्स आपका इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा you know depreciate हो जाएगा। लेकिन इसी जगह पर एक बेनिफिट आपको इसमें हिडन बेनिफिट मिल रहा है। अब हिडन बेनिफिट क्या है कि अगर कहीं आपको सपोज इन केस अगर कहीं आपको विदेश यात्रा पे जाना है या फिर अगर आपको एजुकेशन करानी है अपने चिल्ड्रन को इन यूएस, तो आपके लिए एक हेज फंड का काम करेगा। मतलब अगर इंडिया की इंडियन इकोनॉमी ने अच्छा परफॉर्म किया तब तो अच्छी बात है ही है, तो, तो इन केस आप लोगों ने इंडिया में Invest कर ही रखा है, और अगर इंडिया ने अंडर परफॉर्म किया और यूएस ने कहीं अच्छा परफॉर्म किया तो एक तरह से ये हेजिंग हो जाएगी, एक तरह का आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो जिसमें कि फॉरेन एजुकेशन या फिर फॉरेन टूरिज्म में भी आप इसको एक फाइनेंशियल गोल बना सकते हो कि अगर यूएस का डॉलर ऊपर ही चलता चला गया और इंडियन इकॉनमी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई तो ये फंड आपके लिए एक हेज फंड का काम करेगा और आपके कुछ गोल्स को ये फुलफिल करने में मदद कर सकता है। तो ये तो एक हिडन बेनिफिट हुआ प्रॉब्लम में। अब एक और प्रॉब्लम होती है जिसको कहते हैं ट्रैकिंग एरर। अब ट्रैकिंग एरर क्या होता है? ट्रैकिंग एरर बेसिकली एक माइनर सा you know variation होता है जो एक्सपेंस you know जैसे कोई फंड परफॉर्म कर रहा है, किसी ने मूव किया मान लो आज तीन परसेंट, और वो चीज़ आपके फंड में रिफ्लेक्ट होने में जो टाइम लगता है, जो एरर होता है, उसे बोलते हैं ट्रैकिंग एरर। तो ये ट्रैकिंग एरर कैसे मैनेज करेगा Motilal Oswal, ये तो भाई समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल अभी जो वल्नरेबिलिटीज़ है वो मैं आपके सामने ला रहा हूँ कि हो सकता है जब आप Invest करो, आप Invest कर रहे हो सौ, you know example के तौर पर सौ डॉलर पे, और जब तक वो एक्सचेंज में पहुंचा तब तक वो मान लो नाइन्टी फाइव हो गया, तो ये आपको यहाँ पर नुकसान हो सकता है, हो सकता है रियल टाइम ना हो, और अगर होता है तो ये समय बताएगा दोस्तों। ये जो वल्नरेबिलिटी है आपके सामने मैं लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो क्या बिल्कुल ख़राब है, हमें Invest नहीं करना चाहिए? मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि आपको अपने फंड का not more than ten percent, दस परसेंट से ज़्यादा आपको इसमें एलोकेशन नहीं करना चाहिए। बल्कि मैं तो आपसे कहता हूँ कि किसी भी एसेट में फाइव परसेंट से ज़्यादा एलोकेशन मत रखो और किसी भी टोटल सेक्टर में बीस परसेंट से ज़्यादा एलोकेशन मत रखो। मतलब क्या है? मतलब ये हुआ कि अगर आप Mutual Fund में Invest कर रहे हैं तो Mutual Fund में भी बीस परसेंट ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। और अगर आप Mutual Fund मतलब सभी तरह के Mutual Fund मिला करके और उसके बाद इक्विटीज़ में कर रहे हैं तो सभी सेक्टर वाइज मिला करके जो भी एक सेक्टर है उसमें ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा एलोकेशन नहीं होना चाहिए। किसी स्टॉक का, पर्टिकुलर स्टॉक का पाँच परसेंट से ऊपर एलोकेशन नहीं होना चाहिए। तो भाई ये तो मैं आपको गाइडलाइंस बताता रहता हूँ। अब हम लोग बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की। तो आप जान के हैरान रह जाएंगे कि जब से स्टार्टिंग हुई है इस साल की, that is दो हज़ार बीस की, जो S&P 500 है उसने परफॉर्म किया है माइनस में माइनस तेरह परसेंट और सेंसेक्स उससे ज़्यादा गिरा है ऑलमोस्ट चौबीस परसेंट के आसपास। अगर हम लोग बात करें पिछले एक साल की तो S&P 500 गिरा है ऑलमोस्ट चार परसेंट के आसपास, जबकि सेंसेक्स गिर गया है ज़्यादा। तो क्योंकि भाई आपको मालूम है कि ये तो भाई एक डेवलप्ड इकोनॉमी है, ये एक तरह से आप एग्जांपल के तौर पर ले लो तो ये एक लार्ज कैप स्टॉक है। तो लार्ज कैप स्टॉक कितना गिरते हैं, थोड़े थोड़े। और सेंसेक्स क्या है, ये डेवलपिंग इकोनॉमी है, ये क्या है, स्मॉल कैप है। और स्मॉल कैप कैसे गिरते हैं, धड़ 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 धड़। तो भाई ये वही हैं। तो इसीलिए आपको मालूम है कि भाई ये गिर भी ज़्यादा रहे हैं और ये बढ़ेंगे भी ज़्यादा, और ये गिर भी कम रहे हैं और बढ़ेंगे भी कम। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अगर मैं इसको आपको लंबे, ये तो एक साल का कंपैरिजन हो गया, अगर लंबी दूरी का दिखाऊं तो आप जान के हैरान रह जाएंगे कि in five years, uh, you know, the S&P 500 has given thirty-two percent returns, Sensex has given only seventeen percent. लेकिन आप बिल्कुल लंबे दूरी को देखेंगे, मतलब long, actually very long duration जिसमें कि Mutual Fund काम करते हैं, तो अगर आप इसको इस कंपैरिजन से देखेंगे तो अगर आप पिछले दस साल को कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे कि सेंसेक्स ने उससे चार गुना ज़्यादा रिटर्न दिए हैं, क्योंकि इंडिया की इकॉनमी को ग्रो करने में अभी बहुत ज़्यादा you know scope बाकी है कंपेयर टू S&P 500। तो आपको बेट लेनी है कि आपको कौन सा स्टॉक लेना है, कौन सा इंडेक्स लेना है। मेरे हिसाब से दोस्तों अगर आप चाहते हैं तो कोई भी डाइवर्सिफिकेशन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप कर सकते हैं, you can do it, but don't get over expose. ज़्यादा ओवर एक्सपोजर करिएगा नहीं। अगर आपके पास कैपिटल है सपोज 10 लाख की, तो मेरे हिसाब से 10 लाख में से अगर आप चाहते हैं इसमें तो not more than not more than ten percent, क्या मेरे हिसाब से फाइव टू सेवन परसेंट से ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो है आपके सामने है, five to seven percent is recommended investment into S&P 500। और इसमें क्या जुड़े फ़ायदे हैं, नुकसान है, वो सारे मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। सो, दोस्तों आई होप आपको ये रिव्यू समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसी प्रकार के रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। प्लस अगर कोई क्वेश्चन क्वेरी रह गई है तो first video of the day जो मैंने ये पोस्ट किया है इससे पहले वाला, उसमें पूछिएगा, इसमें मत पूछिएगा, क्योंकि उसमें पूछेंगे तो आपके क्वेश्चन के आंसर आपको मिलेंगे। Thank you so much friends for watching, bye bye for now.